साधी के रियूस आइडियाज साधी रियूस आइडियाज बहुत अच्छे से अप्रिशेट के जाते हैं तो जो आइडियाज मैं आज आप लोग को देने वाली हूँ वो साधी रियूस आइडियाज वेस्टन वियर से और इंडियन वेर से यानि कि मैं इंडियन वेर भी बनाने वाली हूँ और वेस्टन व तो actually it depends कि आप कौन से एरिया में है तो टेलरिंग कॉस्ट वैसे वैरी कर जाएगी दूसरी चीज मैं बताऊंगी कि ये जो साडिया है उनका material क्या है और उसके बाद में आप और भी अगर designs उनसे related कुछ बना सकते हैं तो वो भी में यहां पर publish करती जाऊंगी पिक्चर दिखा के तो आप वैसे भी try out कर लीजेगा तो मैंने जो बनाए हैं वो तो मैं आपको दिखाऊंगी ही और साथ में ही आपको कुछ और options भी दिखाती जाऊंगी तो फटाफट से अब हम लोग देख लेते हैं मैंने 3 साथिया ली हुई है और 3 साथियों में से मैंने 4 चीज़े बनाए ली है क्या क्या हैं वो चीज़े देखते हैं ओके वो पहली साढी है वो इस तरीके की साढी थी काफी हलकी फुलकी साढी थी तो साढियों का भी जो footage लिया है वो मैंने यहाँ पर flash करते जाना है आप वो भी check out करते जाएगा साड़ी जो है बहुत ही अच्छी साड़ी print इतना अच्छा है इसका synthetic साड़ी मैं बोल सकती हूँ लेकिन बहुत थल्की और इस type की साड़ी थी जो मैं casually wear कर सकती हूँ किसी कीटीज में wear कर सकती हूँ इस type की साड़ी थी मैं लब बहुत ज़्यादा कुछ ताम जाम इस साड़ी में नहीं था बहुत ही simple delicate की साड़ी थी तो इसके लिए ये साड़ी मैंने चूज करी कि क्यों ना इससे में एक western wear बनाओ क्योंकि generally western wear normally भी किसी हेवी साड़ी से तो बन नहीं सकते हैं तो इस साड़ी से मैंने एक बहुत ही अच्छा jumpsuit बनाया है स्लीवलेस jumpsuit है इस तरह के से आप जाते हैं तो यहाँ पर डोरी वाला भी आप आईडिया यूज कर सकते हैं वेस्ट के तरफ मैंने यहाँ पर एक डाली हुई है और पीछे यहाँ पर elastic दिया हुआ है साथ में pockets हैं और ठीक parallel जाता है आपके leg area में और leg area के नीचे इस तरीके का frill बना दिया है मैंने इस तरीके का मैंने जैसे design दिखाया था तो यह frill area है तो काफी अच्छा घेर आजाता है और इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं lining इस तरह के से दियुई है तो जो आपका पल्ला वाला area था वो हमने यहाँ पर यूज करा हुआ है और जो बाकी की body थी साडी की तो वो हमने अपने body के तरफ यूज करा हुआ है यानि की jump suit के जो front portion है और जो पल्ला वाला area है वो हमने सिर्फ bottom में जो frill area आ रहा है उधर दिया है पीछे के तरफ इस तरीके से यह एक zip लगाई होई है ताकि पहने में असानी रहे तो यह इस तरीके का बहुत अच्छा एक look आ जा रहा है और यह pockets भी अच्छे खासे हैं और इस जम सूट का जो idea था वो इस picture में आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा casual सा यह जम सूट है तो इसको में थोड़ा सा कुछ चेंज करके मैंने यह जम सूट बनाया और ऐसा ही जम सूट मैंने एक बर और आप लों के साफ में शेयर करा था तो वो वीडियो भी आप चेक आउट कर लीजेगा वो भी एक सिंद तरीक से साडी और मेरी खाल से इसे mixed georget कपड़ा था बहुत अच्छा था तो आप इस तरीके से बना सकते हैं तो पूरा लुक यह रा So here goes the full look guys यह पहने के बाद बहुत खुबसूरा दिखता है आपको कैसा लगा जरूर बतायेगा गोल गला है, स्लीवले स्लीव्स हैं पॉक्ट है यानि की यूजर फ्रेंडली है काफी अच्छे से आप यूज कर सकते हैं और दूरिंग समर टाइम अलसो यूज कन यूज दिस काफी कमफटेबल भी है और कपड़ा भी इसका सॉफ्ट स्मूथ है इसलिए बिल्कुल भी आपको परिशानी नहीं होगी इसको पेर अप करते हुए मैने यहाँ पे इंस्टरग्राम स्टोर से लिये हुए बिल्कुल भी नहीं लग रहे हैं कि यह साडी से बना हुआ है पसंद आए होगा यह आइडिया तो लाइक जरू करना ऐसा जम सूट मैंने बनवाए है इसी तरीगे से आप लाइट वेट की जो साडी रहती है सिंथेटिक साडी रहती है तो उसको आप जम सूट के और आइडिया अगर आप चाह रहे हैं तो यहाँ पे में यहाँ पे स्क्रोल करती जाओंगी वहाँ से आपको जो भी पतंद आए आप पॉस कर लीजिए स्क्रीन शॉट ले लीजिए और टेलर के पास में जाएए और वहाँ से आपको बैसा वाला जम सुट सिलबा सकते हैं तो इस वीडियो में आप लोगों को मैं वैसे ही और भी ऑप्शन्स बताती जाओंगी अपने नेक्स्ट ड्रेसे में दूस्रे नमबर की जो साडी है वो एक हेवी साडी होने वाली है तो यह जो साडी थी वो मेरी मौसी साथ की थी उन्होंने अपने बेटी की शादी में खरी दी तो नाचरल टी आप समझ सकते हैं कि उसी टाइप का वो कलर होगा उसके ओपर पूरा वर्क होगा तो हेवीनेस अच्छी कासी रहेगी तो यहां से मैंने वो साडी ली क्योंकि उनको अब नहीं पहने थी हेवी थी तो मैंने वो जो साडी उन्होंने मुझे दी कि तू करती रहती है सब चीजे तो चल इसका भी बना के देख तो मैंने सचा चलो ट्रा आउट करते हैं हेवी कुछ बनाते हैं तो यहां पे यह साडी आप देख सकते हैं, इतना खुबसूरत इसके ओपर लेस है, और जो कलर है, यह और इंज, ग्रीन, और इस तरीके का जो बोल्डन लेस लगा हुआ है, बहुत संदर कलर भी आया हुआ है, इसका माटीरियल मैं आपको बता दूँ, यह सूपर नेट जैस है क्या, so look at this pattern, आप देख रहे हैं, यहां पर यह एक मैंने जैकेट पैटर्न में यह सूट से ला हुआ है, यह पूरा का पूरा कुर्ता है, यहां पर यह फ्रंट में, कॉलर में एक बटन लगा हुआ है, जो की दो बटन लगे हुए हैं, तो आप इसको ओपन कर सकते हैं, पहनना चाहते तो आप इस तरीके से ओपन में भी पहन सकते हैं, और अगर आपको यह क्लब करने हैं, तो आप क्लब कर की भी पहन सकते हैं, तो यह जो साड़ी थी, यहां पर इस तरीके से बहुत सरी बूटियां लगी हुए थी साड़ीयों में, तो उन बूटियों का मैंन अच्छा सा इस तरीके से साडी आ जाती है दूसरी चीज इसमें जो बॉर्डर पर इस तरीके की लेस लगी उती इस लेस को भी मैंने कैसे कैसे यूज किया है वो आप देखते जाएंगे आगे क्योंकि ये लेस नाचरली इस तरीके से पतली सी नहीं थी तो इसको पतला किया है और फिर यहां पर इस तरीके से प्लेस किया गया है कुर्टे में जितना लगा उसके बाद में जो एरिया बच गया साडी का उससे मैंने बनाई है ये सुंदर सा डुपट्टा यहां पर आप समझ सकते हैं कि इतना बड़ा लेस था और इस तरीके से यहां पर ये बूटि निकाला है जो कि जैकेट पैटर्न में है और दूसरा ये दुपटा निकाला है और इस सूट के नीचे आप कोई भी इस गोल्डन कलर की लेगिंग्स डाल सकते हैं बहुत ही अच्छा दिखेगा तो आपको वरी करने के ज़रूरत नहीं कि मैं अब लेगिंग्स में क्या सकते हैं इसके नीचे जो की काफी अच्छा दिखेगा तो इन दाट वे एक ही साडी में से आप दो चीजे निकाल लीजे बना लीजे बहुत अच्छा दिखता है ये दूपटावादा एरिया था और ये बाकी का एरिया था तो कुर्ते के सामने जो लेस लगाई है कितनी ख साडी हो उनसे आप हैवी कुर्ती बना सकते हैं केप स्टाइड में बनाएंगे तो लुक इकदम डिफरेंट आ जाएगा चुन्नी में भी इतनी ब्रॉड लेस से एकदम रॉयल लुक आ जाता है इसी कुर्ती में आप ओपन बटन भी आप इस श्रग को पहन सकते हैं बस चुन्नी में ही रहने दी और बाकी साडी का जो कुर्ता बनाया है उस पे से मैंने ये बूटियां हटा दी है ताकि साडी लुक ना सके तो ये श्रग वारी कुर्ती आप लोगों को हवी साडी में से जो निकाल के बनाई है कैसा लगा ये वला आईडिया जरूर बताईएग Coming to the last and the third साडी ये भी साडी मेरी मौती सास की है ये भी एक heavy साडी है बहुत ही अच्छी साडी और जिसके उपर कुछ इस तरीके का work किया हुआ है गाईज बहुत प्यारी साडी थी मैं कपड़ा आपको बोल सकती हूँ कि mixed में ही है mixed कपड़ा है थोड़ा सा थिक कपड़ा ह बहुत थिक नहीं लेकिन हाँ normal Georgia chiffon से थिक कपड़ा है और Supernet से भी थिक कपड़ा है उसी हिसाब से में I don't know exactly कि क्या material होगा ये इसके उपर threadwork क्या हुआ है woven work है और इस से मैंने दो पीसे निकाले इस साडी से जो की पहला है ये इस टाइप की धोती और धोती काफी चल रही आजकर गाई तो ये इस टाइट के मैंने धोती बनवाई है बहुत सुन्दर लिखती है और सामने इस तरीके के belt है और पीछे इस तरीके की elastic दी हुई है तो ये जो लुक है काफी अच्छा आता है और दूसरा इसी साडी में से जो मैंने इसका टॉप बनवाया है वो है ये इस तरीके से ये टॉप है और इसका जो नेक है नॉर्मल ही दिया हुआ है कुछ अलग सा नहीं दिया है स्लीव भी यहां तक ही जैसे यहां है वैसा ही आ रहा है और आपके जो वेस्ट साइज में से इस तरह को थोड़ा सा पेपलम टाइप का effect आ रहा है तो ये टू है चलो देखो कैसा है ये वाला ड्रेस काफी संदर दिखता है धोतियां आजकल काफी इन है अलग अलग टाइप की धोतियां बनती है तो यहां पर मैंने इस टाइप की धोती बनाई है और ये लुक मैं समझ सकते हूं कि नवरातरी टाइम में काफी अच्छा दिखेगा मैंने ब्राउन जोतियां डाली हुई है तो यहां पर मैंने इस टॉप को एक पेपलम टॉप के टाइप में ही बनाए हुआ है स्लीव्स मैंने शॉर्ट रखे हैं क्योंकि साडी की जो थिकनिस थी वो जादा थी और यहां पर मैंने सिल्वर ज्वल्री से इसको तो गाइस अगर आपको इस तरह के का ड्रेस सिल्वाना है नवरात्री के टाइम के लिए तो यह परफेक्ट है अदर्वाइस भी हम धोति के ऊपर कोई और टॉप के नीचे कोई और टाइप की बॉटम्स डाल सकते हैं और इसको स्टाइल कर सकते हैं यह र्यूज आईडिय अब और शीज बताऊंगी लिकिन सबसे पर्ले बताऊंगी कि आप सोचे रहें कि इस साडी में से आपने दोती बनाई टॉप वोशन मनाया पल्लू का क्या हुआ तो पल्लू का मैंने बना लिया है चुनी बहुत प्रिटी सा यह इसका पल्लू था आप देख रहे कितना तरीके से पहन सकते हैं और इसहवी चुनी को आप पहन सकते हैं कोई भी फंक्शन्स, wedding, parties इस तरीके करी occasion हो उसमें इस चुनी को भी हम लोग अलग अलग तरीके से पहन सकते हैं अलग-अलग dresses के ओपर भी पहन सकते हैं यहां पर मैंने same outfit के ओपर पहना है आप चाहें तो different ideas के हिसाब से आप इस चुन्नी को पहन सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि मैं और videos relating to mix match ले किया हूँ तो मुझे ज़रूर बताना comment box में So यह चुन्नी कैसे लगी इस चुन्नी का idea कैसे लगा ज़रूर मुझे बताना So that was all I hope कि आप लोगों को यह video काफी पसंद आया होगा और इतनी सारी महनत करती हूँ मैं अपनी साड़िया निकालती हूँ उनको cut-kharवाती हूँ टेलर से नए-ने design से नई चीज़े बनवाती हूँ आप लोगों के लिए क्योंकि आप लोग पूछते रहते हैं इस सारी को कैसे करें उस सारी को कैसे रियूज करें तो इतनी सारी महनत मेरी जो लगती है उसके लिए आप कमजिगम like share करिएगा जरूर इस वीडियो को और भी जो वीडियोस है जो आपको पसंद आते हैं उनको भी कि बहुत महनत लगती है इन सारी वीडियोस को बनाने में अगर इस टैप का कॉंटेंट आप लोग को पसंद आता है और मेरा चानल देखना पसंद आता है तो जरूर से सब्सक्राइब भी कर लो मेरे इस चानल को और मेरे अगले वीडियो आने तक बाबाई टेक केर एंड कि रेम ठ requirements कि भ दोड़ मेरे एंडियोस को कवे और मेरे थीडियोस川äch scholar